नमस्ते दोस्तों, Satvik Natural Farm में आपका स्वागत है। आज कई दिनों के बाद आप सबसे बात करने का मौका मिला है। सबसे पहली सूचना तो ये है कि किन्नू का सीज़न चला हुआ है। किन्नू बहुत ही टेस्टी, मीठे और रसीले हो चुके हैं। तो जनवरी में और फरवरी के अंत तक किन्नू उपलब्ध हैं। जो भी मित्र रसीले और मीठे किन्नू का आनंद लेना चाहते हैं वो Satvik Natural Farm में सादर आमंत्रित हैं। और अभी Belarkha और उसके आसपास के गांव में हमारी ट्रैक्टर ट्राली भी जा रही है, तो गांव या उसके आसपास के जो साथी हैं वो वहां से हमारी ट्रैक्टर ट्राली से भी ले सकते हैं। और जैसा फेसबुक के माध्यम से आपको सूचना भी होगी, कैथल में भी हमारे एफएफटी ऑर्गेनिक्स स्टोर पे हमारे फल उपलब्ध हैं। तो ये सूचना तो किन्नू के लिए है। और एक बार फिर मैं आमंत्रित करता हूँ जनवरी और फरवरी के महीने में ताज़े, मीठे, रसीले और बहुत ही स्वादिष्ट नेचुरल ऑर्गेनिक फल खाने के लिए आपको Satvik Natural Farm पर। और दूसरी बात, आप सबका धन्यवाद मुझे करना था। आपको ध्यान होगा कि कुछ समय पहले मैंने आंवला के बारे में एक वीडियो बनाई थी और उसमें आंवला लड्डू का जिक्र किया था। इस साल हमने इस मात्रा में पहली बार आंवला लड्डू बनाए और वो आप सबने इतने पसंद किए, इतने पसंद किए कि हम आज तक भी उसके ऑर्डर की सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। मतलब जितना हम बनाते हैं, हालांकि बहुत लेबर ओरिएंटेड काम है आंवला लड्डू बनाना, तो जो भी हम एक दिन में पाँच चार या पाँच सात किलो लड्डू बना पाते हैं, वो उनकी डिमांड इतनी रही है, साथ ही साथ आप सबने वो कंज्यूम किए हैं और बड़े ही तारीफ़ हमें मिली है। कुछ सुझाव भी आपने दिए हैं और उस सुझाव के अनुसार हमने उनमें कुछ सुधार या फेरबदल भी किया है। तो आंवला के बड़े हेल्दी लड्डू और स्वादिष्ट लड्डू बने हैं, हमने भी खाए हैं और जिन जिन मित्रों ने खाए हैं और पसंद किए हैं और हमारा हौसला बढ़ाया है, उनका भी मैं बहुत धन्यवादी हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। और अभी थोड़े ही आंवले बाकी हैं, बाकी तो हमने लड्डू बनाए या तो बिक्री कर दी थी। अभी सिर्फ दो पौधों पे थोड़े फल हमने रखे हैं। तो यदि अभी तक आपने आंवला लड्डू नहीं चखे हैं तो आप Satvik Natural Farm से संपर्क करें और अपने आंवला लड्डू का ऑर्डर दें। और दूसरी बात तीसरी बात जो मुझे करनी थी कि आंवला लड्डू जैसे ही कुछ हेल्दी प्रोडक्ट हम Satvik Natural Farm की तरफ से उपलब्ध करवाना चाहते हैं। जैसा मेरे कुछ जागरूक दोस्तों को पता ही होगा कि जितने भी आजकल डिब्बा बंद खाने पीने की चीज़ें आती हैं उनमें बड़ी मात्रा में प्रिजर्वेटिव या दूसरे केमिकल का प्रयोग किया जाता है उनको टिकाऊ बनाए रखने के लिए, लंबे समय तक टिकाने के लिए। तो यहाँ हम Satvik Natural Farm में हम नहीं चाहते कि ऐसे कुछ हानिकारक पदार्थों का हम प्रयोग करें। तो हमारी इच्छा यही है कि नेचुरल तरीके से ही चीज़ें टिके, बेशक वो कम समय तक टिके या हम ज़्यादा प्रोडक्ट ना भी बना पाएँ, लेकिन जो भी बनाएं वो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छा हो, सिर्फ स्वाद के लिए ही अच्छा ना हो या सिर्फ टेस्ट बनाने के लिए ही हम कुछ ना बनाएं या खाएं, वो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छा हो, गुणकारी हो हमारे लिए और बेशक स्वादिष्ट तो हो ही। तो अभी जैसा आप सबको भी मालूम है जो नियमित रूप से Satvik Natural Farm YouTube channel से या फेसबुक से जुड़े हैं कि हमारे पास आंवला, नींबू, अमरूद, मौसमी और किन्नू के पौधे हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सबके सुझाव आमंत्रित करता हूं कि नेचुरल तरीके से, जिसमें हमें बाहर से कोई केमिकल ना मिलाने पड़े या ऐसे हानिकारक प्रिजर्वेटिव ना मिलाने पड़े, ऐसी क्या चीज़ें हम बना सकते हैं जिसके, जिसका लाभ आप और हम सभी उठा सकें। तो आप सबके सुझाव सादर आमंत्रित हैं। आप यूट्यूब पे, फेसबुक पे या सीधे कॉल करके या व्हाट्सएप के माध्यम से जैसे भी अपने सुझाव दे सकते हैं। और एक बार फिर मैं आप सबका इतने प्रेम और सहयोग के लिए धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।